नमस्कार, आप देख रहे हैं जी हेडलाइंस। BIHAR के चूहों को अब हीरे के टॉप्स पसंद आने लगे हैं। हम ऐसा क्यों कह रहे हैं, आप भी देखें इस वीडियो को, जो कि काफ़ी ही हैरान करने वाला है। BIHAR में एक बार फिर से चूहे चर्चा में हैं। शराबखोरी और सरकारी पुल में सेंधमारी के बाद इस बार चूहों ने ज्वेलरी शॉप पर सेंधमारी कर दी है। ये घटना जब सामने आया तो सबके होश फाख्ता हो गए। दरअसल पटना के बोरिंग रोड इलाके में एक ज्वेलरी शॉप से चूहे ने दो हीरे के टॉप्स को उड़ा दिया। पहले तो दुकानदार ने टॉप्स को लेकर पूरे दुकान को छान मारा। स्टाफ तक पर शक के आधार पर पूछताछ की गई, लेकिन दुकानदार के हाथ कुछ नहीं लगा। थक हार कर दुकानदार ने सीसीटीवी फुटेज को खंगालना शुरू किया। सीसीटीवी फुटेज से जो तस्वीरें सामने आई, उसने सबके होश उड़ा दिए। फुटेज में साफ तौर ये देखा गया कि एक चूहा दोनों टॉप्स को मुंह में दबाकर वहां से निकल गया। चूहे के इस कारनामे को देखने के बाद सब लोग हैरत में पड़ गए हैं। वहीं ज्वेलरी शॉप के मालिक का कहना है कि यह माता के लिए व्यवसायिक गिफ्ट हो गया है। मुझे अफसोस नहीं है, खुशी की बात है मेरे लिए ये कि माता रानी ने हमारे दुकान को चुना है। वहीं जाहिर है कि चूहे भी इन दिनों सियासी समीकरण में दिखाई दे रहे हैं। पहले शराबखोरी, उसके बाद सरकारी पुल में सेंधमारी और अब साहबजादे चूहे को हीरे का टॉप्स भी नजर आने लगा है। चूहे के इस कारनामे का विजुअल पूरे सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। देखा आपने किस तरह से एक चूहा Diamond के टॉप्स को लेकर चंपत हो गया। BIHAR में शराबखोरी और सरकारी पुल में सेंधमारी के बाद चूहे का Diamond टॉप्स को लेकर भागने का वीडियो काफ़ी ही वायरल हो रहा है। वीडियो जर्नलिस्ट शशांक शेखर के साथ अभिनव रंजन, जी हेडलाइंस।